हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है। एक बड़ी खबर आ रही है। CBSE बोर्ड ने 2021 में क्लास टेंथ ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षा देने वाले सभी छात्रों के लिए एक ज़रूरी अपडेट शेयर किया है। कुछ छात्रों की मार्कशीट में सी लिखा हुआ अब आएगा। अब ये जो सी लिखा हुआ आएगा तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना समझे कि इस सी का मतलब कंपार्टमेंटल है यानी कि फेल है। इसका मतलब है कोरोना वायरस और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस की डेट बदले जाने से। क्या है पूरा मामला, तो चलिए पूरे न्यूज़ को हम यहाँ पे पढ़ते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा कि अप्रैल शुरू होते ही बोर्ड परीक्षाओं को लेकर बेचैनी एकदम बढ़ने लगती है। कहीं फेक सर्कुलर शेयर किए जा रहे हैं तो कहीं कोविड पॉजिटिव छात्रों को राहत देने के लिए नए कदम भी उठाए जा रहे हैं। इसी बीच CBSE बोर्ड ने छात्रों की मार्कशीट में से जुड़ी एक ज़रूरी सूचना शेयर की है, जो कि आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जानना ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब आपके मार्कशीट में सी लिखा हुआ आएगा और ऐसा नहीं कि सभी स्टूडेंट्स के लिए मार्कशीट में लिखा हुआ आएगा, ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स के मार्कशीट में लिखा हुआ आएगा जिन स्टूडेंट्स का प्रैक्टिकल डेट या फिर थ्योरी का जो डेट होगा वो बदला हुआ रहेगा। और ऐसा तभी होगा जब उसकी एग्ज़ामिनेशन छूटी हुई होगी। यदि मान के चलो आपकी एग्ज़ामिनेशन चल रही है और आप उस एग्ज़ामिनेशन में नहीं बैठ पाए कोविड नाइन्टीन के कारण, तब जाके आपके मार्कशीट में वहाँ पे सी लिखा हुआ रहेगा, अदरवाइज़ फिर लिखा हुआ नहीं रहेगा। तो CBSE बोर्ड ने क्लास टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा 2021 की तैयारी कर रहे छात्रों को उनकी मार्कशीट में लिखे सी से परेशान न होने की बात की है। दरअसल कुछ छात्रों की मार्कशीट में सी लिखा हुआ इस बार आएगा, लेकिन उसका मतलब यह नहीं कि उनके मार्क्स कम आए हैं या फिर वे फेल हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि घबरा जाते हैं कि सी लिखा हुआ है और सी का मतलब वो सिर्फ कंपार्टमेंटल समझते हैं, तो उनको लगता है कि मेरे में सी लिखा हुआ आया है, दैट मीन्स कि हम फेल हो गए हैं या फिर मेरा नंबर कम आया है। ठीक है, तो यहाँ पे जो सी है, सी का मतलब कोरोना संक्रमण से है। ओके, तो इस बात का आप लोग को ख्याल रखना है। तो ये था लेटेस्ट अपडेट्स जो कि CBSE की तरफ से अभी शेयर की गई है। और भी इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.